मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल Abhishek fact channel में। आज जो हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं वो है H P J electrical post code 530। ये जो पेपर हुआ था ये 26/11/2017 को हुआ था। तो चलिए हम जो है आज का क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, the magnitude of the permittivity and the permeability of a free space are given by. तो ये देखो, ये बेसिक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जो हमारा परमिटिविटी होता है उसका हमारे पास जो वैल्यू होती है वो है 8.854 इंटू टेन के वन माइनस ट्वेल्व फैरेड पर मीटर, और जो हमारा परमिएबिलिटी है वो है four five into ten के one minus seven henry per metre. तो फर्स्ट का हमारा बी हो जाएगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर हम आज के सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, according to the Joule's law of electrical heating, तो देखो सबसे पहले हमारे पास ऑप्शंस हैं और चार ऑप्शन हो गए। तो हीट इज इक्वल टू, अब हमें पता होना चाहिए कि पावर इंटू टाइम होता है। अब पावर को हम we into आई की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, वी स्क्वायर बाई are की फॉर्म में भी, और आई स्क्वायर इंटू आर की फॉर्म में भी हम लिख सकते हैं। तो ये हमें देखना पड़ेगा कि ऑप्शन किस तरीके से हमसे पूछे गए हैं। तो हमारे पास जो पावर अगर तीन फॉर्म में, तो हीट का जो वैल्यू फॉर्मूला है वो भी हमारे पास जो है तीन फॉर्म में हम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि heat is equal to I square two T लिखा हुआ है, और यहाँ पर देख सकते हो फर्दर बी में भी देख सकते हो, सी में भी और डी। तो डी हमारा एक्यूरेट है आई स्क्वायर आर टी। तो हीट जो है I square into R T जो आप देख सकते हो लास्ट वाले में है। तो हमारा जो सेकंड है उसका आंसर हो जाएगा अपना डी। अगर हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें, if the E T H is nine volt and the R T H is no ohm, then according to the Thevenin theorem the current through the load resistance R L is three ohm. अब देखो यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो ई टी एच है तो वो है नौ volt, internal resistance नौ ohm and load resistance three ohm. तो हमारा जो करंट है, अगर हम इसमें सिंपल के बी एल भी लगाएंगे तो इसमें जो करंट है वो V T H upon R internal into R load हो जाएगा। तो वी टी एच नौ हो जाएगा, आर इंटरनल नौ प्लस तीन बारह, तो तीन बाई चार that is zero point seven five. तो थर्ड का आंसर हो जाएगा हमारा ए। अगर हम फोर्थ की बात करें तो how many cell each having an EMF of 1.5 volt and the internal resistance of 0.25 ohm would be required are connected in series to pass a current of 1.5 ampere through a resistance of 15 ohm। तो सबसे पहले आप ये क्या कर सकते हो कि इसको पॉज करके इसको सॉल्व करने की कोशिश आप कर सकते हो। अगर ये आपसे सॉल्व हो जाता है पहली बारी में तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप इसको फर्दर देखिए। अगर हम इसमें बात करें, सबसे पहले अगर जो बेसिक की बात करें, यहाँ पर हमारे पास ऐसे करके ये ई एम एफ है, उसका एक इंटरनल रेजिस्टेंस है। अब इसमें लिखा है कि सीरीज़ में नंबर ऑफ हम कितने कनेक्टेड करें सीरीज़ में ई एम एफ, तो हम बोल सकते हैं कि एन इंटू ई टाइम्स हो जाएगा और एन इंटू आर टाइम्स हो जाएगा। Means N number of times हम इसको सीरीज़ में कनेक्टेड कर रहे हैं, या आर लोड का रेजिस्टेंस हो गया, ये हमारा करंट का है। तो हम सिंपल इसमें केबल भी अगर हम लगाएंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर हम स्टार्ट करते हैं एन ई एन ई चलते हैं, मतलब मैं इस वाले से अगर मेरा जो करंट है वो यहाँ से जाता है रेजिस्टेंस में तो मैं यहाँ से नेगेटिव ले लेता हूँ, तो बाकी जो होते हैं वो यहाँ पर पॉजिटिव लेते हैं और बैटरी के जो टर्मिनल्स हैं उसको नेगेटिव लेके चलते हैं। तो इसमें क्या है कि आप इसमें सॉल्व करके आप करंट भी निकाल सकते हो, इसमें मत जाना जिस तरीके से मैं सॉल्व करता हूँ ये वाली चीज़ को। तो इसमें मैं क्या लेता हूँ कि यहाँ से चलता हूँ तो यहाँ पर क्या हो गया, एन इंटू ई हो गया, minus of I into R, N minus of N into R हो जाएगा, जिसके थ्रू हमारा जो करंट है वो हो जाएगा N E upon R plus N R. तो मैंने जैसे बता दिया आर हो गया हमारा लोड रेजिस्टेंस, आर हो गया हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस और ई ई हो गया हमारा E M F of the battery and N हो गया नंबर ऑफ टाइम्स। तो यहाँ पर क्या था कि हमें जो है कितने नंबर ऑफ सेल्स को कनेक्टेड करना है सीरीज वो निकालना था। तो इसमें क्या निकालना एन। तो हमें यहाँ पर करंट पता है, करंट कितना है वन पॉइंट फाइव एम्पेयर, ई कितना है हमारे पास वन पॉइंट फाइव वोल्ट और आर इंटरनल कितना है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और जो हमारा लोड रेजिस्टेंस एक तरीके से हम मान के चलेंगे तो कितना है फिफ्टीन ओम। तो बस इसमें एन निकालना है तो इसको पहले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके हम इसमें एन जो है वो fifteen by zero point seven five that is twenty. तो यहाँ से हमारा जो नंबर ऑफ सेल्स हैं तो फोर में वो कितना निकल गया हमारा बी आंसर that is twenty. आप बी यहाँ पर देख सकते हो। तो ये हमारे पास जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है ऐसे ये रिपीट बच जाते हैं। अगर हम फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें, a long straight circular copper conductor carry a current of 400 ampere and the mag magnetic field strength at a distance of 10 centimeter from the conductor is। अब इसमें बात करते हैं, सबसे पहले ये हमारे पास कंडक्टर है, यहाँ पर ये लॉन्ग कंडक्टर से करंट आई फ्लो कर रहा है, उसके एक मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं। अगर हम इन सेंटर से कुछ एच में लेकर जाएंगे और यहाँ का हम जो है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ निकालने की, मतलब इसमें पूछा गया है क्वेश्चन में, तो हम एक तरीके से देख सकते हैं 400 एम्पेयर का करंट है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है, इतने डिस्टेंस में हमारा क्या 10 सेंटीमीटर का रेडियस है, जिसको कि हमें मीटर की फॉर्म में लाना पड़ेगा, तो टेन इंटू टेन के ऊपर माइनस टू मीटर हो जाएगा। तो सबसे पहले अगर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो हमें ये तीन चीज़ें पता होनी चाहिए, the magnetic flux density of the coil और सोनोलाइट और लॉन्ग स्ट्रेट। तो ये तीन है, इन तीन को आप जो है याद रख सकते हो या कॉपी में नोट कर सकते हो। तो हमें इसमें क्या निकालना है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ निकालना है, मीन्स एच। ये तुम्हारा बायो सेवर्ट्स लॉ है, तो B is equal to mu naught mu R H हो जाएगा, B upon mu naught mu R is equal to H. और यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी निकालना चाहते हैं लॉन्ग स्ट्रेट की, तो क्या हो गया mu mu naught I upon two pi R. तो यहाँ पर बी की जगह हम लिख दिया ये सारा कुछ, और म्यू नॉट से म्यू नॉट हम कैंसिल करेंगे, I is equal to two pi R हो जाएगा। तो हमारे पास जो करंट है वो कितना दिया है, फोर हंड्रेड एम्पेयर हमें करंट दिया है, two into three point one four into, अब जो रेडियस है वो सेंटीमीटर की फॉर्म में लाया तो टेन नीचे हो जाएगा और टेन के ऊपर माइनस टू ऊपर हो जाएगा, मीन्स हंड्रेड। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर है वो कितना है, six three six ampere turn per metre. तो हमारा जो फिफ्थ है, फिफ्थ का हो जाएगा हमारा डी। इन क्वेश्चनों में एक तो ये वाली चीज़ याद रखो और हमारी ये तो तीन चीज़ें हैं वो चीज़ याद रखो, ये जल्दी से आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर हम सिक्स की बात करें, the R M S value of the current is given by, देखो आरएमएस वैल्यू होती क्या है, देखो इसमें आरएमएस वैल्यू का ये मतलब होता है कि जब भी आपका एक रेजिस्टेंस है जिसकी आपको रेजिस्टेंस पता है और एक गिवन टाइम के लिए आप एक समय में एसी करंट को फ्लो करवाते हो और दूसरे समय में आप इसमें डीसी करंट को फ्लो करवाते हो, जब इन दोनों की हीट इक्वल हो जाए तो उसको बोलते हैं हम आरएमएस वैल्यू। तो ऑप्शन ए में ये चीज़ हमें बताई गई है। देखो that a steady current which when flow through a resistance of known resistance for a given time produce the same amount of heat as produced by the alternating current when flow through the same resistance for the same time। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो आरएमएस वैल्यू के लिए है, और जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो चार्ज के बारे में जब बताया गया है तो वो कितना किसके लिए, एवरेज करंट के लिए है। तो ये आरएमएस वैल्यू और ये एवरेज वैल्यू के लिए होता है। जो ऑप्शन बी है वो क्या एवरेज वैल्यू के लिए, जो ऑप्शन ए है वो कितने किसके लिए, आरएमएस वैल्यू के लिए। जो ऑप्शन नंबर सी और डी है इसमें सिर्फ पावर एंड लाइट का है, तो ये किसी के लिए भी नहीं है। तो हमारा जो सी में ए हो जाएगा आरएमएस वैल्यू के लिए और सी का जो बी हो जाएगा वो एवरेज वैल्यू के लिए। तो अगर हम इसमें सेवेंथ की बात करें, the disadvantage of the low power factor in an AC circuit are. अब देखो पावर फैक्टर लो है तो क्या हुआ, पावर फैक्टर लो होने की वजह से इसका मतलब एक्टिव पावर लो है। अगर एक्टिव पावर लो है तो एपरेंट पावर होती है एक्टिव प्लस रिएक्टिव। एक्टिव अगर कम है तो रिएक्टिव ज़्यादा हो जाती है, और जब भी आपका रिएक्टिव ज़्यादा है मीन्स आपका इसकी वजह से हम बोल सकते हैं आपका लो पावर फैक्टर। अब इस लो पावर फैक्टर की वजह से होता क्या है कि जो अपना करंट है वो बढ़ जाता है, और करंट अगर बढ़ जाएगा तो हमारा जो ड्रॉप होता है आई स्क्वायर इंटू आर तो वो बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से अपना लाइन लॉसेस बढ़ जाएगी। अब एफिशिएंसी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आपका लाइन लॉसेस होता है, तो आपकी लाइन लॉसेस एफिशिएंसी भी आपको इधर कम देखने को मिलती है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो हमारा करंट है अगर वो बढ़ती है अगर वैल्यू, तो जिसकी वजह से डायरेक्टली इफेक्ट होता है आपका थिकनेस ऑफ द कंडक्टर के ऊपर, ठीक है। और वोल्टेज के बढ़ने पर आपका किसके ऊपर इफेक्ट होता है, इंसुलेशन के ऊपर। तो ये जो दो चीज़ें आप देख सकते हो। अगर हम इसमें आगे की बात करें तो ऑप्शन के हिसाब से देखते हैं, तो इसमें क्या है कि देखो सबसे पहले लिखा हुआ है सी में ग्रेटर द कंडक्टर साइज। तो मैंने बोला था कि अगर आपका करंट बढ़ रहा है तो जिसकी वजह से थिकनेस ऑफ द कंडक्टर बढ़ जाएगा, मीन्स आपका उसका साइज बढ़ जाएगा। अगला लिखा है पुअर एफिशिएंसी। मैंने क्या बोला था कि लाइन लॉसेस की वजह से आपकी एफिशिएंसी कम देखने को मिलेगी। इसमें क्या है, ज़्यादा वोल्टेज ड्रॉप हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा, और इन सब की वजह से आपका क्या है कि लार्ज के वी रेटिंग का इक्विपमेंट आपको जो है इस्तेमाल करना पड़ेगा इसके लिए, पुअर लोअर पावर फैक्टर की वजह से। तो सेवन्थ का हो जाएगा आपका सी आंसर। अगर हम इसमें एट्थ की बात करें, a series resonant circuit has a Q factor of 150 and Inductance of 0.1 henry and capacitance of 0.1 microfarad, the resonant frequency is given by. अब देखो जो हमारा फ्रिक्वेंसी है one upon two pi under root L C होता है, एल और सी को पुट करेंगे तो कितना हो गया, इसमें होगा टेन की पावर एट हो जाएगी पूरा, और एट से हो जाएगा अंडर रूट से जब बाहर निकालेंगे तो माइनस फोर, तो इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा, मीन्स टेन की पावर फोर अपॉन टू पाई। तो एट्थ का आंसर हो जाएगा हमारा क्या, बी। अगर हम इसमें नाइन्थ की बात करें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर हम इसमें नाइन्थ की बात करें, if the conductance of an electrical circuit is 0.122 mho and the substance substance is minus zero something mho, the impedance of the circuit. अगर हमें इसमें पता है कि जो हमारा एडमिटेंस होता है वो G minus of J B होता है, G for conductance and B for susceptance, ये आप देख सकते हो। और जो इम्पिडेंस होता है आर प्लस जे एक्स होता है, तो यहाँ पर इम्पिडेंस की ही वैल्यू हमें पूछी गई है। तो हम देख सकते हैं कि जो जेड और एडमिटेंस दोनों अपोजिट होते हैं, तो हम लिख सकते हैं Z is equal to one upon admittance, और एडमिटेंस है G in G minus of J B. अब इसको रेशनलाइज जब हम करेंगे तो इस फॉर्म में हमारा निकलेगा, मीन जेड जो है हमारा G upon G square plus B square plus J B upon G square plus B square होगा। यहाँ से हम जेड को मैग्नीट्यूड निकालना है, तो हम जो है जी की वैल्यू जो हमें गिवन है जी और बी की वैल्यू वो हम सब पुट करेंगे, तो यहाँ पर आएगा कितना आएगा six point nine plus J three. तो आर रेजिस्टेंस कितना हो गया इसमें 6.9 ओम और रिएक्टेंस कितना हो गया इसमें 3 ओम, और इन दोनों का मैग्नीट्यूड अगर हम निकालेंगे कितना हो गया 7.52। थोड़ा ये पेपर में ये क्वेश्चन जो है हार्ड बन जाता है क्योंकि इसमें आपको स्क्वायर करना पड़ता है, फिर डिवाइड करना पड़ता है, उसके बाद फिर से तुम जो है उसका मैग्नीट्यूड निकाल रहे हो, तो ये क्वेश्चन थोड़ा लेंथी बन जाता है पेपर में। तो ऐसे क्वेश्चन को सबसे लास्ट में ही अटैम्प्ट करना। तो नाइन्थ का हो जाएगा seven point five two ohm answer. अगर हम टेंथ की बात बताएं तो the current in the three line conductor of an unbalance load जैसे I R, I Y and I B and the neutral current की बात करेंगे तो देखो न्यूट्रल करंट हाई होता किसमें है, डेल्टा में होता है या आपका स्टार में होता है। तो हमें जनरली जल्दी स्टार में मतलब स्टार में ही देखने को मिलता है। तो हम देख सकते हो न्यूट्रल है स्टार में। अब क्या है कि इसमें से अगर हम देख सकते हैं कि ये आर और वाई ये हो जाएगा आपका लाइन वोल्टेज, और अगर आर और एन के बीच में हो जाएगा आपको फेज़ वोल्टेज। और यहाँ पर जो आपका आर फेज़ में से आई आर करंट है, वाई फेज़ में से Y Y current and B में से आई बी करंट हमें जो देखने को मिलेगा। जब भी हमारी बैलेंस कंडीशन होती है, जो हमारा तीनों फेज़ होते हैं उसमें मतलब कि जो लाइन वोल्टेज है वो under root three V P H के इक्वल हमें जो देखने को मिलती है। मीन्स हर एक वोल्टेज वन ट्वेंटी डिग्री डिस्प्लेस होता है। और यहाँ पर हमारा जो बैलेंस कंडीशन में जो न्यूट्रल जो करंट होता है वो हमारा I R plus I B plus I Y is equal to zero हमें देखने को मिलता है। मीन्स उस समय नहीं कोई भी न्यूट्रल करंट फ्लो नहीं करता है। बट जब भी हमारा अनबैलेंस कंडीशन होती है तो हमारा जो वोल्टेजेस होती हैं लाइन वोल्टेजेस वो तीनों अनइक्वल होती है और जो न्यूट्रल करंट है वो इन तीनों का सम हो जाता है, I R plus I B plus I Y. तो जब हम इसमें सम करेंगे तीनों का तो इस तरीके से होगा, और जब इसको ऐड करेंगे तो thirteen point two three five minus of J zero point three four, तो ये आपका जो न्यूट्रल करंट है उसका यहाँ पर हमें जो है ऑप्शन में नहीं दिखा है, बट जो बोर्ड है उन्होंने टेंथ का किया है सी। तो अगर आपको पता है कि ये सी कहाँ से आया तो आप मेरे को जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि ये सी आया क्या, कैसे। बट बेसिकली अनबैलेंस और बैलेंस में इस तरीके से हमें जो है देखने को मिलता है। मीन्स बैलेंस में कोई न्यूट्रल में से करंट फ्लो नहीं करेगा, बट अनबैलेंस में से अपना इनका तीनों का सम जो है न्यूट्रल करंट में से फ्लो करेगा। आई होप आपको जो है जो दस क्वेश्चन है वो आपको आ, समझ आ गए होंगे। आज हम आगे से क्या करेंगे कि जो हर एक जैसे ही क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, दो दिन में एक वीडियो लेकर आएंगे जिससे बर्डन भी ना रहे और ईजिली हम जो है दस क्वेश्चन की ही ज़्यादातर कोशिश करेंगे कि दस क्वेश्चन ही हम लाएं और जिसके थ्रू आपको आपके लिए भी ठीक हो और मेरे लिए भी ठीक हो। तो अगर आपको ये वीडियो ठीक लगती है तो आप like and subscribe to my channel Abhishek fact channel. धन्यवाद।